सो हाय गाइस, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Past Pages Stories by Harish. स्वागत करता हूं आप सभी का आज की इस वीडियो में। तो गाइस, आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये कह दूं कि सॉरी गाइस, ये वीडियो चार या पाँच दिन बाद आ रही है क्योंकि गाइस कुछ काम में मैं बिजी था, इसलिए मैं आपके लिए ये वीडियो चार या पाँच दिन पहले नहीं बना पाया। तो गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं सभी कंट्रीज़ के बारे में, चाहे हम बात करें इंडिया, NEPAL, BANGLADESH, PAKISTAN, इन चारों कंट्रीज़ के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या अपडेट्स हैं माल्टा की तरफ से, माल्टा किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, किस तरीके से अपनी जो है ये वीज़ा विंडो ओपन कर रहा है। तो ऐसा आपको बनना है वीडियो में एंड तक, बिना इस टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिया के बारे में। गाइस, जैसा कि हमने अनाउंस किया था ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को कि इंडिया की जो है वीज़ा विंडो यानी वी एफ एस सेंटर जो हैं काफ़ी शहरों में ओपन हो चुके हैं। उसके बाद में तीन सबसे बड़े सवाल जो मेरे सामने खड़े हुए हैं या जो मेरे डीएम में हैं, जो मेरे कमेंट सेक्शन में हैं। पहला सवाल ये कि स्टडी वीज़ा कब ओपन होगा, दूसरा सवाल कि हमें अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही, और तीसरा सवाल वीज़ा रिजेक्शन क्यों हो रहा है। मुझे भी उम्मीद है कि आपको, आप इन तीनों सवालों से जो है इंट्रोड्यूस हो चुके होंगे। तो स्टडी वीज़ा के बारे में मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि अगर आप अपने यूनिवर्सिटी से राब्ता करते हैं, अगर आप अपनी यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करते हैं और आपके पास सी बी यू अप्रूवल है तो आपका काम थोड़ा जल्दी हो सकता है। बस बात यह है कि आपको बात करनी रहेगी, अपना केस आगे जो यूनिवर्सिटी है वहाँ प्रेजेंट करना रहेगा, वो आपके लिए अरेंज कर सकते हैं। तो गाइस, अब हम बात करते हैं दूसरे सवाल के ऊपर जो कि था कि स्लॉट्स नहीं मिल रहे। तो जी हाँ गाइस, ये एक प्रैक्टिकल चीज़ है जो मैंने भी फेस की है कि सही में स्लॉट्स नहीं हैं। लेकिन गाइस, आज मैं आपके लिए आया हूँ तो एक पॉजिटिविटी लेके आया हूँ। प्लीज़ आप पॉजिटिव रहिए, स्लॉट्स जो है जल्द ही अवेलेबल होंगे। क्योंकि गाइस, जैसे ही ये न्यूज़ आई थी ना मार्केट में कि वी एफ एस ओपन हो गए हैं, तो बंच ऑफ पीपल, मतलब बहुत सारे लोगों ने एक साथ स्लॉट्स बुक किए थे। तो हो सकता है कि अक्टूबर मिड तक के स्लॉट्स भी बुक हों, इसलिए बुकिंग अवेलेबल नहीं दिखा रहा, आगे की बुकिंग भी अवेलेबल नहीं दिखा रहा और इंडिया के किसी भी वी एफ एस सेंटर में बुकिंग नहीं दिखा रहा, फिलहाल स्लॉट्स नहीं है। तो लेकिन हमें पॉजिटिव रहना है, हमें ट्राई करते रहना है। आप और टाइमिंग्स पे ट्राई कीजिए, लाइक सुबह जल्दी, रात को लेट, तो आपको अपॉइंटमेंट ज़रूर मिल जाएगी। बाकी इसके अलावा अपॉइंटमेंट से रिगार्डिंग कोई ऐसा ट्रिक या टिप्स आती है तो मैं आपको ज़रूर वीडियो में दूंगा। तीसरा, वीज़ा रिजेक्शन क्यों हो रहा है? गाइस देखिए, वीज़ा रिजेक्शन के मैंने काफ़ी सारे केसेस सुने हैं, काफ़ी सारे डीएम्स आए मेरे पास। जो मेरे को एक बात उसमें नो-, मैंने नोटिस की, उसमें एक स्टेटमेंट में लिखा हुआ था कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमारे अकॉर्डिंग अप्रोप्रिएट नहीं है। ये अथॉरिटीज़ ने कहा है माल्टा की उस बंदे को जिसका वीज़ा रिजेक्ट हुआ है। तो गाइस, कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट्स में कमी होने की वजह से ऐसा हो सकता है। अब बात करते हैं गाइस NEPAL, BANGLADESH, श्रीलंका और मालदीव्स के लिए। गाइस, इन चार कंट्रीज़ के लिए 25 या 26 तारीख को ये अपडेट आ गई थी ऑफिशियल। 26 तारीख को तो मैंने वीडियो भी डाला था, 27 तारीख को ये अपडेट आई थी ऑफिशियल कि NEPAL, BANGLADESHI, मालदीव्स और श्रीलंकन इंडिया के किसी भी वीएफएस सेंटर में अपनी वीज़ा फाइल लगा सकते हैं वर्क वीज़ा से रिगार्डिंग ऑफिशियली ये अनाउंस हुआ था। तो गाइस अब यहाँ चैलेंज भी अपॉइंटमेंट्स का आएगा, क्योंकि गाइस जो लोग इंडिया में हैं उन्हें ही अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही, तो जो लोग बाहर से आएंगे उन्हें अपॉइंटमेंट कैसे मिलेगी। तो guys this will happen by time, ये चीज़ टाइम के अकॉर्डिंग सही होती जाएगी। लेकिन guys as of now appointments नहीं हैं, पर गुड न्यूज़ ये है कि NEPAL और BANGLADESH वालों के लिए गेट्स खुल चुके हैं। वो कहते हैं ना, एक दरवाज़ा अगर खुले तो सारे दरवाजे खुल जाते हैं, तो स्टार्टिंग हो चुकी है और आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव ये न्यूज़ है। और एक लाइन नीचे लिखी गई थी वीएफएस की वेबसाइट पे कि सीवीयू अप्रूवल की ज़रूरत अब तो है ही नहीं आप लोगों को, तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ यहाँ मुझे देखने को मिल रही है। गाइस अब मैं बात करूँगा जो सबसे बड़ा यहाँ कन्फ्यूज़न पॉइंट बन रहा है या सबसे बड़ा यहाँ टेंशन वाली बात बन रही है कि मेरे पाकिस्तानी भाइयों का क्या होगा, जो लोग PAKISTAN से अप्लाई करना चाहते हैं वो कैसे करें। काफ़ी पाकिस्तानी नेशनलिस्ट इस चीज़ से परेशान हैं। तो गाइस मैं आपको पॉजिटिव न्यूज़ दे दूं, मैं आपको गुड न्यूज़ दे दूं कि मेरे जो फ्रेंड है दुबई में, उन्होंने माल्टा एम्बेसी से वहाँ कांटेक्ट किया है और गाइस उन्हें ये न्यूज़ मिली है कि अक्टूबर के अंदर हो सकता है आपके लिए कुछ, कुछ गुड न्यूज़ आ जाए। हो सकता है आपके लिए विजिट वीज़ा पे वीज़ा अप्लाई करना एक वैलिड चीज़ हो जाए यूएई के अंदर। तो गाइस काफ़ी चीज़ें हो सकती है। लेकिन गाइस जब तक ये न्यूज़ ऑफिशियल नहीं आती फॉर पाकिस्तानीज़ की वो यूएई में अप्लाई कर सकते हैं, तब तक आप ट्रैवल ना करें, मैं ये सजेस्ट करूँगा। लेकिन हाँ गाइस गुड न्यूज़ बहुत जल्द आने वाली है। मुझे उम्मीद है कि PAKISTAN के रिगार्डिंग भी एक अच्छी न्यूज़ हमें जल्द देखने को मिले। तो गाइस ये कुछ छोटी सी अपडेट्स थी आज के रिगार्डिंग। मुझे उम्मीद है अगर आपको वीडियो से हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और जाते जाते हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते रहेंगे रियल टाइम नोटिफिकेशन। हम मिलेंगे ऐसे ही किसी अगले अच्छे इन्फॉर्मेटिव नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।